आम मंसूरी महासबाजमेर के और से पूरे भारत से मंसूरी समाज के अलग-अलग नाम से बने मंसूरी संगटनों के एक मीटे तेरा तारिक राइवार को लोंग्या मुहले में स्थेत काफिया पैलिस में रखी गई रियाज अहमद मनसूरी ने बताया कि मनसूरी समाज को आगे बढ़ाने के लिए सभी संगठन अच्छे से काम कर रहे हैं रहेवार कोई बैटक में मनसूरी समाज को आगे बढ़ाने के लिए क्या कदम उठाए जाए इस पर चर्चा की गई आज हमारे राजिस्तान के अंदर मनसुरी समाज के जो भी संगठन बने वे हैं जो काम कर रहे हैं मनसुरी समाज को जो फिद्मत कोशा रहे हैं और मनसुरी समाज के लिए जितने भी संगठन काम कर रहे हैं और सभी अच्छा काम कर रहें, किसी से किसी को पूरी समाज नोई है। जितने भी संगटन थे उनके पताधीकारियों को इहां एकटा किया गया, उनको भूला के उनको इसको प्रेट वाम पर आने का दावतना है दिया गया और वने बात को एगरी किया गया हमें सबको मिलके समाज को आगे ले जाना है समाज में जो फैली भी कुरतियां है जीसे शिक्षा की कमी है बे रोजधिगार की कमी है और भी बहwar boost चीज़े हैं समाज के अंदर उन चीज़ों को दूर करना है शिक्षा को बढ़ावा देना हैं रोजगार को बढ़ावा देना है और हमें सब को साहत लेके चलना है शरीब के अंदर से सुरुवात की गई है और जितने भी हमारे पतादेकारिां के ने राजीसान के अंदर हमें तेजिए करेंगे और हम अब कौम को आगे ले जाने की फोशिश करेंगे 13.10.2019 को बहरोज रविवार को जनाब रियाज साहब के मकान के पास काफिल पेलेश के उपर तमाम राजस्तान के तमाम मुंसुरी समाज की एक मिटिंग का आयद ने रखा गया इसका मुझू है कि मंसुरी समाज को एक पलेट वारंपर राजस्तान में कैसे लाए जाए इस कारिकरम में आउल इंडिया मंसुरी समाज, अकिल भारती मंसुरी समाज, मंसुरी सेना, राष्टी मंसुरी समाज और तेले समाज और यूत मनसरी प्रेटरेशन तमाम तंजीमे और भी तंजीमे हैं इसमें भाग लिया और सब की राई यही है कि वही राजस्तान के अंदर मलब तमाम मनसरी समाज को एक प्लेट बार में